सेल इसको स्टील प्लान द्वारा गतुनिस तथ 20 चुलाई को रिवर बैंक रिट्रीट गेस्ट हाउस के कौनफरेंस हॉल में सेल के सभी सयंद्रों तता सहयोगी काईयों के लौ हेड्स के लिए दो दिवसी कौनक्लेफ का योजन किया गया जिसका मुख्याउद देश्य सेल के सामने आनी वाली विभिन कानूनी बाधाओं उपर चर्चा करने तथा सामन जिस्ते पुर्ण प्रसाशन के लिए बहतरी इंतरी को बिचारों कतर रणनीतियों पर सुझाब देना रहा इस सम्मेलन में मुख्याती थी के रूप में डिरेक्टर इंचारज आईएसपी औंडी इस्पी श्री बीपी सिंग उपस्थित रहे इनके अलावा Officeating EDP अंडेश्पी पवन कुमार सीच्ँम लो अन्डी अलो श्री अज़िएसबी माथोर संग लो डेपात्मेन के अन्य अधिकारी उपस्थित रहे कारिक्रम प्रारंब में CGM Law and PLO श्रीयस्पी माथोर ने सभी का स्वागत करते हुए कारिक्रम के उदेश्य से सभी को अवगत कराया इस कारिक्रम के संभोधन में धिरेक्टर इंचार्ज आईस्पी एंडियस विश्री बीपे सिंग ने आईस्पी के कानूनी कारियों करने में Law Department के महत्पपर जोड दिया सेल के विभंन गाईयों के व्यवसाई के प्रबंधन में आने वालिए विभनर कानूनी बाधाओं के लिए इस Conclave में भाग लेने के लिए प्रोच सॉहित किया साथ ही उन्होंने सेल के बहतर प्रशाशनिक निर्णाय लेने में सक्री रूप से भागीदारी के लिए समय समय बस सही पाठ्यक्रम नरधारित कराने के लिए प्रेडित किया कारिक्रम के तौरान सभी विभाग प्रमुखों द्वारा प्रेजेंटेशन के माध्यम से कॉन्ट्राक्ट कमर्शियल ट्रास्टिंग, स्टेट मैनेजमेंट, अर्बिक्रेशन मैटर्स तथा MS-AME से संबंधित मुद्दो जैसे विभिन्द पहलूँ पर चर्चा की गई वो लेखनी है कि इस दो दिवस्य सम्मेलें में लौ डेपार्टमेंट के सभी विभाग प्रमुखों को प्लांट विजिट कराया गया, वहीं इस कारिक्रम का सफल संचालन डिपटी मानेजर लौ सूश्री नेहां सेंग ने किया